आज ये हमारा परम सौभाग्य है कि हम मुलाकात करने जा रहे हैं pandit tanmoy bose जी से। जब बात tabla वादन की होती है तो भारत ही नहीं बल्कि पूरी दुनिया में इस कला में अपना नाम कायम कर चुके, सम्मान और प्यार हासिल कर चुके तन्मय दा के परिचय में इससे ज्यादा कहने की कोई जरूरत नहीं है। तो सबसे पहले तन्मय दा, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
Thank you और thank you for your kind words. ऐसा भी कुछ नहीं, I am just one another practitioner of music and God has been kind to me, that is all I can say.
ये तो आपका हम्बल अप्रोच कह रहा है, लेकिन हम जानते हैं और हम सुनते आए हैं आपको। खैर दादा, कुछ ऐसी रवायत होती है कि हालांकि इस तरह के सवालों के जवाब आप कई बार दे चुके होंगे, लेकिन जब हम टोटलिटी में बात करते हैं कलाकार से तो उसके बचपन से ही शुरू करते हैं। और आपके बचपन का दिलचस्प किस्सा तो ये है कि आपने तो बचपन में वोकल भी सीखा है, तो वो वोकल से शिफ्ट तबले में जो हुआ वो कैसे हुआ, क्या याद आता है?
जी जी। नहीं, देखिए, ऐसा हुआ शिवेंद्र जी कि हमारे माँ के साथ हम साथ में सीखते थे, माँ के गुरुजी के पास, और लय तैयार करने के लिए हम tabla सीखते थे। हमारे माता पिता वो चाह रहे थे कि हम गवैया बने, और बहुत दिन देर तक हम गाना सीखा। उसके बाद वो जो एडोलेसेंस में वॉइस क्रैक होता है, उस समय I had acute pharyngitis, तो थोड़ा रियाज करने से वो खांसी शुरू हो जाते थे और बहुत तकलीफ में रहते थे हम। तो उस वक्त हमारे माँ की गुरुजी ने बताया कि क्यों ना वो हम हारमोनियम सीखे। तो फिर मैंने हारमोनियम सोलो बजाना शुरू किया, सीखने शुरू किया पंडित मंटू बैनर्जी से, फिर उनके बेटे महाराज बैनर्जी जी से। बहुत साल तक tabla हम साथ साथ सीखते रहे गुरुजी के पास, पंडित कनाई दत्त के पास पहले, उसके बाद पंडित शंकर घोष जी के पास, गुरुजी के पास। तो उस समय एक समय आया कि मैं हारमोनियम की तरफ बहुत ज़्यादा इंटरेस्टेड था और मैं हारमोनियम सोलो बजाने लगे। और आपको जान के खुशी होगी, क्योंकि मैं tabla बजाता था, कि बहुत कम हमारे आगे की पीढ़ी के tabla प्लेयर्स हैं जिसके साथ हमने नगमा नहीं दिए हैं। I have played lehra with many great artists.
अच्छा।
You know, all the great tabla players I have given nagma. क्योंकि हम tabla बजाते थे और बच्चा था तो सबको मज़ा भी आता था कि लय हम अच्छा संभालते थे। सपनदा, अनिंदोदा, कुमारदा, सबके साथ हम, हमारे गुरुजी के साथ कई बार हमने नगमा दिया, तो खूब वैसे चल रहा था। तो फिर गुरुजी एक बार मेरे बाबा को बुला के बोले कि he has to choose one.
या तो हारमोनियम बजाए, या तो tabla बजाए, या तो गाना गाए, कुछ एक करे, ये तीन चीज होगा नहीं। तो बाबा मेरे को पूछा कि what do you want to do, तो then I felt कि tabla बजाने में मुझे मज़ा आता था बहुत। तो फिर मैंने बाबा को बोला कि I will choose tabla. So that is how I stopped singing, I stopped playing harmonium and then I concentrated on just playing tabla. और आपको हम बताएं शिवेंद्र जी कि God has been so kind and I mean it, क्योंकि हमारा तो कोई परंपरा नहीं है घर में कि my father is not a musician, my mother is a musician, लेकिन कोई लेगेसी तो है नहीं। लेकिन हमारे साथ एक क्या बताएं आप, मिरेकल्स हुए from the very beginning. Greatest of musicians, they saw me and they picked me up. शुरुआत हुआ उस्ताद मुनव्वर अली खान साहब से। I was very young, I was 21 years old. I was playing with Mashkoor Bhai. Mashkoor Bhai पहली दफ़ा कलकत्ते आए थे शुरू शुरू में दिल्ली से ITC SRA में। तो कैलकाटा म्यूजिक कॉन्फ्रेंस में हम मशकूर भाई के साथ बजा रहे थे और मुनव्वर चाचा was there as a chief guest और उनको लास्ट डे में गाना था। तो वो हमको सुने थे खान साहब, और चाचा को हम देखते थे, गुरुजी के दोस्त थे, और सारे कलकत्ते के टॉप मोस्ट लोग सारे मुनव्वर अंकल के शागिर्द उस समय, पंडित अजय चक्रवर्ती, संध्या मुखर्जी, माई गुरुमा, ज्ञान बाबू's wife, my बड़े गुरुजी's गुरुमा Lalita Ghosh ji, everybody is Munawar uncle's शागिर्द then. तो वो मौका पहली दफा मुनव्वर चचा बोले कि वो लड़के को बुलाओ, क्योंकि Swapan was supposed to play with him in the conference, he got delayed. So the organizers came and picked me up middle of the night. I was 21 years old, I had no idea. I started playing with him. He was so impressed कि 2 महीने के बाद हमें लेके हैदराबाद चले गए। उस समय हैदराबाद में रहते थे मुनव्वर चचा। उसके बाद दिल्ली में लेके गए and then he called my father and said, I want to take him to London. So I was then 86, in 86 में I was 23 years old. I traveled to London first, and since then, by God's grace, I have never looked back. All the friends that I have played with, they are the topmost musicians of the country, जो हमारे दोस्त हैं हमारे पीढ़ी के, और हमारे आगे के जो हैं, बड़े जो हैं, सारे स्टॉलवर्ट्स के साथ हम बजाते रहे। मुनव्वर चाचा, वीजी जोग साहब, उस्ताद इमरत खान साहब, then of course Ustad Amjad Ali Khan Sahab, a very big influence in my life as a guru, as a mentor, and then of course from 97 Pandit Ravi Shankar ji.
दादा उस पे आएंगे अभी और उस पर बात करेंगे, लेकिन मैं अब ये जानना चाहता हूँ, चूंकि आपसे बात करने का सौभाग्य मिला है, वो उम्र क्या थी जब आपसे कहा गया कि एक चीज चुन लो, tabla, गायकी या हारमोनियम, तब आप कितने साल के थे और जब आपने चूज किया तब क्या थॉट प्रोसेस था, कुछ अगर याद आता हो तो?
15, I was 15 then.
अच्छा, तो 15 साल की उम्र में जो तीन प्यार थे उसमें से दो प्यार को थोड़ा साइड करना पड़ा और तबले का प्यार जो है आगे बढ़ा।
मैं 15 साल का था उस समय। जी।
अच्छा दादा, एक चीज और।
हालांकि मैं अभी भी गाना गाता हूँ, अभी भी हारमोनियम बजाता हूँ और बहुत मैं शौकीन हूँ, मैंने बजाने बहुत अच्छा लगता है हारमोनियम, और मैं गाना भी गाता हूँ।
बिल्कुल।
अभी तो ख्याल नहीं गा सकता, लेकिन कभी कभी ठुमरी दादरा ये सब हम गाते हैं शौक से। लेकिन I was 15 जब गुरुजी ने बताया, then I side line वो सारे साइड करके फिर तबले के ऊपर मैंने ध्यान दिया पूरा।
अच्छा दादा, एक चीज मैं और जानना चाहूंगा, क्योंकि पंडित शंकर घोष जी के साथ आपका जो गुरु शिष्य परंपरा में सीखने का सिलसिला है वो तो बहुत लंबा चला, हम जानते भी हैं, हमने पढ़ा भी है। उससे पहले के जो आपके गुरु रहे, जिनको संभवतः हम जब आप आज बातचीत कर रहे हैं तो आप याद करना चाहेंगे, उनके बारे में थोड़ा थोड़ा बताइए कि कैसे कैसे वो जो सीढ़ियां आपने चढ़ी संगीत में परिपक्व होने की, उसके शुरुआती पायदान कौन कौन से लोग थे जिन्होंने आपको सिखाया, जिन्होंने आपको एक कलाकार बनाया समग्र तौर पर।
ये देखिए शिवेंद्र जी, अभी इस उम्र में हम जब सोचते हैं कि साहबत, साथ में बैठने उठने की जो एक नसीब होनी चाहिए, तब कलाकार बनेगा।
बिल्कुल।
कला आप डजेंट मैटर हम कितना सीखे हैं, कितना अच्छा घर में बजाते हैं, जब तक बुजुर्गों के पास बैठने का मौका ना हो तो कलाकार नहीं बन सकता। क्योंकि ये जो तहजीब मौसीकी जो है, जो एटिकेट ऑफ म्यूजिक, ये जब तक किसी को पता ना हो, और छोटी छोटी बातें हैं, हर बुजुर्गों के पास हम कुछ ना कुछ सीखते आए हैं, गुरुजी के सिवाय। गुरुजी के पास हम सीखते रहे और बाकी के बुजुर्गों के पास हम जाके बैठने का हुआ, कभी साथ में ठेका लगाने का हुआ, ऐसे बातचीत होते रहे, हम बैठे हुए हैं, वो जो डिस्कशंस हम सुने। और हमारे बचपने में हम जहाँ रहते हैं बालीगंज में, शिवेंद्र जी, हमारे घर के 5 मिनट के दूरी में उस्ताद अली अकबर खान साहब का घर था। हर विंटर में खान साहब वहाँ आते थे, रहते थे 3 महीना। तो हम लोग तो आते जाते खान साहब को देखते थे, रिक्शा में घूम रहे हैं, कभी ऐसे बरंदा में खड़े हैं। हमारे घर के 10 मिनट दूर निखिल काका रहते थे, निखिल बैनर्जी। हमारे घर के पास महापुरुष मिश्रा जी रहते थे, हमारे बाबा का दोस्त भी थे वो। तो हमारे दुकान में, हमारे we had a medical store, तो वहाँ महापुरुष काका आते थे। हाँ, तो फिर बहादुर खान साहब हमारे घर से 15 मिनट दूरी में, उस्ताद बहादुर खान साहब। फिर रविशंकर जी आते थे, लाला श्रीधर जी के घर रुकते थे, वो भी 15 मिनट हमारे घर से।
<coughs> तो एक जो इलाका जो था हमारा बालीगंज, चारों तरफ श्यामल बोस जी रहते थे,
हम्म।
प्रसून बनर्जी, मीरा बनर्जी, मुनव्वर चचा, इमरत चचा पार्क सर्कस में, किरामतुल्ला खान साहब, साबिरदा, अनिंदोदा, सब वो इलाका जो सपनदा लेक व्यू रोड में गुरुजी खुद रहते थे कबीर रोड में।
हम्म।
तो ये सबको देखना, उसका एक इम्पैक्ट हुआ मेरे मन में। आज के समय अगर हम गाना बजाना करते तो शायद वो नहीं हो पाता। वो सामने विलायत खान साहब को हम जब पहली दफ़ा देखे, रविशंकर जी को जब पहली दफ़ा देखे, अली अकबर खान साहब को, उस्ताद अमजद अली खान साहब को सामने जब देखे, तो उसका एक इम्पैक्ट हुआ हमारे मन में इन that young age. तो क्योंकि हमारा फैमिली बिजनेस फैमिली है, सब बिजनेस करते हैं, सब बड़े नौकरी करते हैं, घर गाने बजाने का परंपरा खाली हमारी माँ के तरफ से था। अगर वो माहौल हमको मौका नहीं होता देखने का, हम शायद गाना बजाना नहीं करते, क्योंकि वो देख के जो एक इम्पैक्ट हुआ, और फिर बैठने का, हम कोने में बैठते थे जाके क्लास में बड़ों का, तो सुनते थे कि क्या बातचीत हो रहा है। तो ये हमारा जो एक जर्नी रहा। मैं आज सबको कहता हूँ कि सुनो पहले, जहाँ मौका मिले बुजुर्गों को सुनो, तुमसे जो बड़े हैं, और ट्राई एंड लर्न।
हम्म।
वो कान में रह जाता है, ज़हन में रह जाता है, तो वो बाद में काम आता है।
हम्म।
वो खाली कायदा और टुकड़ा और रेला सीखने से आर्टिस्ट नहीं बनेगा। ओवरऑल म्यूजिक को आपको हजम करना है।
ये वीडियो आपको कैसी लगी हमें ज़रूर बताएं। इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में जाएं और अपनी राय रखें। इसके अलावा Raaggiri को सब्सक्राइब करें और बेल नोटिफिकेशन ज़रूर प्रेस करें, जिससे जब भी हम कोई नया वीडियो लेकर आएंगे आपके पास जानकारी यानी नोटिफिकेशन पहुंच जाएगा। आप वक्त हो तो तुरंत देखें, नहीं तो बाद में भी इस वीडियो को देख सकते हैं। हम आपको बता दें कि Raaggiri भारतीय शास्त्रीय संगीत के बारे में जागरूकता फैलाने का एक मंच है, जो एक रजिस्टर्ड ट्रस्ट है और 2014 से हम छोटे बच्चों के लिए खास तौर पर ये मुहिम चला रहे हैं, जिसका टाइटल है सुनेंगे तभी तो सीखेंगे।